हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। तो आज की इस वीडियो में हम इस khana banane wale heater का एलिमेंट और ये मिट्टी को चेंज करेंगे। तो आप लोग बोलोगे कि ये तो इसमें कौन सी बड़ी बात है। तो दोस्तों ये मैं आपको इस वीडियो में ये बताऊंगा कि ये मिट्टी टूटता क्यों है और ये एलिमेंट जल्दी से ख़राब क्यों होता है। तो मैंने पिछले बार एक वीडियो बनाया था जिसमें कमेंट आया था कि फिर से आप वीडियो बनाओ और हमें बताओ कि ये एलिमेंट टूटता कैसे और ये मिट्टी भी कैसे टूटता है। तो आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी मिलेगी इस khana banane वाले इस heater के बारे में। आपको इसके बाद फिर कोई भी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चल आप सभी से रिक्वेस्ट है कि चैनल पे नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले जो इसमें लगा है इसको हम खोल लेते हैं। तो दोस्तों इसको खोलना बहुत ही ईजी है। यहाँ पे आपको नट बोल्ट दिख जाएगा, एक यहाँ पे और एक यहाँ पे, और दो यहाँ पे हैं। तो हम जब इसको ही खोल देंगे तो ये हमको खोलने का ज़रूरत नहीं पड़ेगा। तो ये देख सकते हो दोस्तों, मैंने इसके नट और बोल्ट सारे खोल लिए हैं और जो पीछे एक इस तरह का लोहे का पत्ती लगा हुआ रहता है ताकि ये जो मिट्टी का फ्रेम है वो नीचे ना जाए। तो चलिए अब इसको निकाल लेते हैं। तो ये टूटा हुआ है इसलिए ये इजीली निकल गया दोस्तों, ये देख सकते हैं। तो हम इसमें नया वाला लगाएंगे। तो अगर दोस्तों वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये नया वाला आपको मार्केट में बीस रुपये में मिल जाएगा। और दोस्तों आपको इसको लगाना है इसी टाइप से, आप ऐसे नहीं लगाना है दोस्तों। अगर ऐसे लगा देंगे तो यहाँ पे कनेक्शन करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं नीचे यहाँ पे इसका कनेक्टर दिया हुआ है। तो इस तरह से हमें लगाना है। तो हमने जिस तरह से खोला उसी तरह से इसको भी लगा देंगे। बहुत ईजी है, बस इसको इस तरह से सिंपली डाल देंगे और जो इसमें से होल हैं उसको मैच करके ये जो बोल्ट है इसके साथ डाल देना है। ये देख सकते हैं दोस्तों, ये जो बोल्ट है इसको भी साथ में डाल देना है। यहाँ पे होल है दोस्तों, ये होल में चला जाएगा इजीली, देख सकते हैं। इसी तरह से दोनों साइड में डाल देना है। तो दोस्तों ये दोनों बोल्ट डालने के बाद आपको पीछे इसको पलटी करना है। इस तरह से आपको करना है और एक हाथ से पकड़े रखना है और इस तरह से इस जो ये लोहे का प्लेट दिया हुआ था उसको फिर से लगा देना है। जिस तरह से था उसी तरह से लगा देना है। ये देख सक ये देख सकते हैं दोस्तों, इस तरह से लगाने के बाद इसको पूरा टाइट कर देना अच्छे से। तो अब आप देख सकते हो दोस्तों, मैंने इसको पूरे अच्छे से टाइट कर दिया। तो अब हम इसमें वायर लगाएंगे। ये वाला वायर देख सकते हैं दोस्तों, ये भी मार्केट में इजीली आपको तीस रुपये में मिल जाएगा। ये पंद्रह सौ वाट का तीस रुपये में और दो हज़ार वाट चालीस पैंतीस रुपये में मिल जाएगा दोस्तों। तो चलिए इसको हम ओपन कर लेते हैं। ये देख सकते हैं इसमें दो आपको बोल्ट और नट मिलेंगे और दो छोटे-छोटे वायर के पीस और ये एलिमेंट मिलेगा।
ये देख सकते हो दोस्तों, इस तरह से वायर मिलेगा आपको। ये वायर यहाँ पे पहले ग्रुप बना हुआ आता था, लेकिन अब नहीं आता ग्रुप वाला, जिसमें सी, सिंपली ये बोल्ट चला जाता था, ये वाला बोल्ट। तो इसको बस सिंपली एक, ये देख सकते हैं, दो लेयर ले लेना है इस तरह से, एक लेयर भी काफ़ी है। तो एक लेयर इस तरह से ले लेना है और आपको टेढ़ा कर देना है, ये देख सकते हैं दोस्तों। इसी तरह से दोनों साइड कर देना है। तो दोस्तों इस हॉल में इस बोल्ट को इस तरह से डाल देना है और ये जो यहाँ पे होल दिख रहा है इसमें भी डाल देना है और पीछे साइड से इसमें नट लगा देना है दोस्तों। इस तरह से डाल के आपको पीछे साइड से नट लगा देना है और दोनों को साथ में इस तरह से कर लेना है। उसके बाद हम इसको इसमें सेट करेंगे। तो चलिए पलटा के मैं इस तरह से कर लेता हूँ। दोस्तों उस बोल्ट में वायर लगाने, नट लगाने से पहले इस वायर को हमें लगाना पड़ेगा, जिससे उसमें 220 वोल्ट सप्लाई आएगा। तो इसको बस सिंपली इस तरह से प्लास से पकड़ना है और इस तरह से एक बार घुमा देना है। ये बहुत ही अच्छा ग्रिप बन जाएगा, ये देख सकते हैं। इस तरह से मैंने गोल कर दिया दोस्तों। अगर आपके पास नोज़ पिलास है तो और भी अच्छा होगा। तो चलिए अब इसके साथ हम लगा देते हैं। तो अब देख सकते हो दोस्तों, मैंने इसको बहुत ही टाइट से लगा दिया, जितना हो सके उतना टाइट मैंने कर दिया, ताकि यहाँ पे लूज़ नहीं रहना चाहिए दोस्तों। अगर लूज़ रहेगा तो अच्छे से सप्लाई क्रॉस नहीं होगा, तो ये एलिमेंट जो है हमारा जो हमने लगाया वो ग्लो नहीं होगा। अब देख सकते हो दोस्तों, बहुत ही अच्छे से मैंने टाइट कर दिया। तो अब हमें इसको फैलाना है, इस एलिमेंट को फैलाना है, इस तरह से हमें फैलाना है ताकि इसी पूरे में आ जाए। तो चलिए बहुत ही केयरफुली आपको फैलाते जाना है और लगाते जाना है, इस टाइप से फैलाते जाना है और लगाते जाना है। ये देख सकते हो दोस्तों इस तरह से। तो चलिए मैं पूरे में लगा देता हूँ। दोस्तों अगर आपको लगे कि ये इक्वल नहीं है तो आप इस तरह से टेस्टर के हेल्प से इधर क्रॉस कर सकते हैं दोस्तों। इस तरह से आप देख सकते हैं, बस थोड़े से गैप में आपको डाल देना है इस तरह से, तो ये पूरे इक्वल साइज़ का हो जाएगा। इस तरह से क्रॉस भी हो जाता है, उधर भी चला जाएगा खुद ब खुद। बस आपको थोड़े उसी डायरेक्शन में आपको थोड़ा सा पुश करना है। तो ये देख सकते हो दोस्तों, ये बहुत ही अच्छे तरीके से प्रॉपरली लग चुका है। चलिए दोस्तों अब इसका हम कनेक्शन करते हैं मेन सप्लाई के लिए जो वायर आएगा। तो दोस्तों आपको इसमें हमेशा अच्छे क्वालिटी के वायर का यूज़ करना है। तो ये देख सकते हो दोस्तों मैंने कनेक्शन कर दिया। आपका लग रहा होगा कि ये कनेक्शन बहुत ही हार्ड है, लेकिन ये बहुत ही ईजी है। आप जितना सोच रहे हो उससे भी ज़्यादा ईजी है। ये देख सकते हो दोस्तों, हमने जो ये कनेक्ट किया इस वायर को हमने इस हॉल की तरफ से पास कर दिया। यहाँ पे हॉल है एक दोस्तों, और इधर से मैंने यहाँ पे लाया और यहाँ से यहाँ लाया और यहीं से पे मैंने दो वायर को कनेक्ट कर दिया जो एसी का न्यूट्रल और फेज होता है। तो दोस्तों सबसे मेन टॉपिक ये है इस वीडियो का कि दोस्तों इसमें अगर जब आप इसको ऑन करने से पहले ऑन करने से पहले आप इसमें एक बार फूंक मार के अच्छे से क्लीन कर लें, ताकि ये हमारे एलिमेंट के साथ कुछ एक्स्ट्रा चीज़ जले ना और हमारा एलिमेंट जल्दी से कमज़ोर नहीं होगा, तो ये टूटेगा नहीं। और सबसे बड़ा बात कि ये मिट्टी टूटता कैसे है, जब दोस्तों मम्मी खाना बनाती है तो इसमें लगभग थोड़ा बहुत पानी आ जाता है, तो आपको तो पता ही होगा कि अगर कोई भी बहुत ही हीट चीज़ में अगर हम थोड़ा सा भी पानी दे दे तो वो तुरंत फट जाता है। तो ये यही कारण से होता है दोस्तों। बहुत ही जब ये बहुत ही हीट रहता है तो थोड़ा सा भी इसमें पानी पड़ जाता है तो इसमें दरार आने शुरू हो जाते हैं। तो उस तरह से एक बार में नहीं ये टूटता दोस्तों, दो तीन बार लगातार होते हैं तो ये टूट जाता है दोस्तों। इसलिए आपको ध्यान रखना है कि और आपको बता देना अपनी मम्मी को कि जब ये खाना बनाए तो इस पर पानी ना गिराएँ दोस्तों। तो हम इसको चेक करके देखते हैं। तो ये देख सकते हैं दोस्तों, ये थोड़ा बहुत आवाज़ कर रहा होगा। और जब इसको आप फर्स्ट टाइम लगाएंगे तो ये थोड़ा बहुत धुआं आएगा, तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा उससे। ये देख सकते हो दोस्तों, ये पूरा ग्लो हो रहा है। तो दोस्तों ये पूरे अच्छे तरीके से ग्लो हो जाएगा क्योंकि ये 1500 वाट का, इसलिए ये थोड़ा टाइम लेगा पूरे अच्छे तरीके से ग्लो होने में। फिर भी ये बहुत ही अच्छा टेम्परेचर प्रोड्यूस कर रहा है। तो दोस्तों अगर ये heater khana banane wale heater में कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं अगर आपसे सॉल्व नहीं हो रहा तो। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, चैनल पे नहीं हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। तो आप सभी का धन्यवाद दोस्तों वीडियो को एंड तक देखने के लिए। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में।